हेलो एंड welcome everyone. इस वीडियो में हम COORDINATE GEOMETRY को कवर करने वाले हैं। बेसिक से चलेंगे और सारे क्वेश्चंस जो भी आपके एनसीईआरटी में है उसको लेंगे, अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट्स को भी समझने वाले हैं। तो जो भी लोग न्यू मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो इस वीडियो को लाइक कर लो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और प्लेलिस्ट भी देख सकते हो, और भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं मैंने अपलोड किए हुए हैं। तो चलो शुरू करते हैं एक क्वेश्चन के साथ। COORDINATE GEOMETRY को शुरू कर रहे हैं एक क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन ये है, how will you describe the position of a table lamp on your study table to another person using coordinates? सवाल ये बोलता है कि आपको ना एक आदमी को एक टेबल लैंप जो भी आप यूज करते हो अपनी स्टडी टेबल पे उसकी लोकेशन बतानी है और उसमें कोऑर्डिनेट्स का यूज करना है। कोऑर्डिनेट्स का मतलब होता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। तो चलो इसका आंसर देखते हैं। देखो, मान लेते हैं कि ये बीचों बीच आप लैंप रखते हो जो कि यहाँ यानी एक्स एक्सिस से यहाँ पे 25 सेंटीमीटर ऊपर की साइड में है। जब ये ऊपर की साइड जा रहा है तो ये वाई एक्सिस हो जाएगा, यहाँ से डिस्टेंस जाएगी ना तो वाई एक्सिस हो जाएगा। और जब इस साइड जाएँगे तो एक्स एक्सिस में है, तो यहाँ से अगर ये वाई एक्सिस का लाइन है तो यहाँ से हमने 30 सेंटीमीटर इस साइड चला तो ये 30 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे 30 सेंटीमीटर और 25, या फिर अगर वाई और एक्स के टर्म्स में लिखे तो 25 और 30 लिख देंगे। ये इसकी पोजीशन होती है, ऐसे लिखा जाता है। दो यहाँ पे आपको ब्रैकेट बनाने रहते हैं और इसके अंदर लिखना रहता है थर्टी कॉमा ट्वेंटी फाइव, या फिर आप इसको लिख सकते हो twenty five comma thirty. I hope लिखना आ गया हो। एक और एग्जाम्पल ले लेता हूँ। देखो, लैंप मान लेते हैं 10 सेंटीमीटर की दूरी पे है यहाँ से, और इधर से उसकी दूरी है 5 सेंटीमीटर, तो 10 और 5 को लिख देंगे। सिमिलरली ऐसे ही। अब थोड़ा एक कॉन्सेप्ट समझो ओरिजिन का। अब ये ओरिजिन क्या चीज होती है? बीचों बीच ओरिजिन, किसी भी चीज की शुरुआत हो रही हो तो उसको ओरिजिन बोलते हैं, ये वाली चीज, ठीक है। तो ये है ओरिजिन। ओरिजिन यानी जीरो होता है, यहाँ पे जहाँ जीरो आ रहा है उसे ओरिजिन बोलते हैं। अब यहाँ से अगर आप इधर जंप करना शुरू करते हो वन वन स्टेप्स, तो आप पॉजिटिव में जा रहे हो, तो 1 2 3 4 5 6, तो ये पॉजिटिव चला गया। और जब इस साइड जा रहे हो तो आप देखोगे कि माइनस में आप चलते जा रहे हो, नेगेटिव, तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ठीक है। जब इस साइड जा रहे हो तो पॉजिटिव और इस साइड जा रहे हो तो नेगेटिव। आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं, पर इसको ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ और अच्छे से आपको समझ आ जाएगा कि ये हो क्या रहा है। सबसे पहले ना ओरिजिन देखो, ये जीरो है तो ये ओरिजिन है। अब इस साइड गए तो इसको पॉजिटिव एक्स एक्सिस बोलते हैं, और जस्ट इसके अपोजिट साइड जाओगे तो इसको नेगेटिव एक्स एक्सिस बोलते हैं। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि ओरिजिन मेरी शुरुआत है, तो ओरिजिन है एकदम जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ से मैं पॉजिटिव में जा रहा हूँ तो उसको पॉजिटिव एक्स एक्सिस बोलेंगे, और यहाँ से अपोजिट जाऊँगा तो उसको नेगेटिव एक्स एक्सिस बोलेंगे, ठीक है। अब वाई एक्सिस के टर्म्स में सिमिलरली इसको अगर मैं ऊपर जंप करते जा रहा हूँ तो ये पॉजिटिव वाई एक्सिस, और अगर मैं नीचे जंप करता जा रहा हूँ तो वो नेगेटिव वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। ये, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस जो मैंने बताया उतना समझ लीजिए। इसको कट कर देते हैं, ठीक है। मैंने आपको ये बताया कि ओरिजिन है और ऊपर जाएँगे तो आपका पॉजिटिव में वाई एक्सिस आ जा रहा है और जब आप नीचे जाएँगे तो आपका नेगेटिव में वाई एक्सिस आ जा रहा है। सिमिलरली जब आप इस साइड जाएँगे तो आपका पॉजिटिव में एक्स एक्सिस और अपोजिट साइड जाएँगे तो नेगेटिव में एक्स एक्सिस आ जा रहा है। क्या सिंपल है, आगे बढ़े, ठीक है। अब देखो कुछ क्वाड्रेंट होते हैं, चार क्वाड्रेंट होते हैं। किसी भी चीज को हमने ऐसे डिवाइड कर दिया चार हिस्सों में, तो समझ लो वैसे ही जैसे पिज्जा वगैरह खाते हो चार हिस्सों में तोड़ते हो, वैसे ही इसको भी हमने चार हिस्सों में तोड़ लिया, एक्स और वाई एक्सिस को, ठीक है। यहाँ से यहाँ एक्स डैश ओ एक्स है और ये है वाई ओ वाई डैश, इसको इसको चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया। तो एक होता है क्वाड्रेंट वन, एक होता है क्वाड्रेंट टू, फिर आता है आपका क्वाड्रेंट थ्री, फिर आता है आपका क्वाड्रेंट फोर। अब इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। You observe that the axis, plural of the word axis, divide the plane into four parts. These four parts are called quadrants. ठीक है, यही चार पार्ट हैं जिसको क्वाड्रेंट बोलते हैं, जिसका मतलब होता है एक चौथाई, एक चौथाई, वन बाय फोर। ठीक है, one fourth part, numbered one, two, three and four anti-clockwise from OX. So the plane consists of the axis and these are quadrants. We call the Cartesian plane or the coordinate plane or the XY plane. अब ये नाम है, कार्टेशियन प्लेन भी बोलते हैं इसको, कोऑर्डिनेट प्लेन भी बोलते हैं और XY plane भी बोलते हैं, और ये जो एक्सिस है उन्हें कोऑर्डिनेट एक्सिस बोलते हैं। आई होप ये पूरा आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया हो। टोटल चार क्वाड्रेंट होते हैं, जो कि यहाँ पे क्वाड्रेंट वन, टू, थ्री और फोर। अब इनके कुछ साइन होते हैं, वो बाद में देखेंगे। पहले एक क्वेश्चन यहाँ पे देखो। अगर मैं बोलूँ आपसे कि P की लोकेशन बताओ कि P कहाँ पे है, तो आप क्या बोलोगे? पहले x axis में जाओगे। x axis में पहले क्या आ रहा है? नीचे जाओ, फोर आ रहा है, तो, तो यहाँ पे लिख लोगे फोर, ठीक है, एक ब्रैकेट बनाओगे और उसके अंदर फोर लिख लोगे, अब कॉमा लगा दोगे। अब y में जाओगे, y की तरफ इसको लेके जाओगे तो देखोगे यहाँ पे क्या आ रहा है, थ्री, तो फोर और थ्री यहाँ लिख दोगे, ठीक है। ये हो गया आपका कोऑर्डिनेट फॉर P। कोई बोले कोऑर्डिनेट्स कैसे हैं P के, तो P के कोऑर्डिनेट्स फोर और थ्री हैं, फोर कॉमा थ्री, ठीक है। सिमिलरली कोई बोले Q के कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखोगे, तो Q के कोऑर्डिनेट्स के लिए पहले x axis पे जाओगे, यानी ऊपर, तो यहां जाओगे तो आपका है माइनस सिक्स, माइनस का सिक्स, फिर एक ब्रैकेट है, कॉमा लगाओगे और इस साइड में लेके जाओगे, इस साइड में लेके जाओगे इस लाइन को तो आपको पता चलेगा माइनस टू, तो यहाँ पे लिख दोगे माइनस टू।
तो minus six comma minus two, ठीक है, तो ये हो गया। The perpendicular distance of point P from y-axis is measured along the positive direction of the x-axis is Pn is equal to OM is equal to 4 units. ये ये बोल रहा है कि PN की डिस्टेंस देखो, PN की डिस्टेंस कितनी है और OM की डिस्टेंस कितनी है, O से लेके M तक की डिस्टेंस कितनी है। तो देखो यहाँ से यहाँ तक की लाइन OM की डिस्टेंस है, ये है 4 यूनिट्स। और ऊपर में भी देखोगे तो NP की जो यूनिट है या फिर PN बोलो इसे, ये भी तो 4 यूनिट्स हैं, ठीक है। The perpendicular distance of P from x-axis is measured along the positive direction of the y-axis and PM is equal to ON is equal to 3 units. अब PN देखो, देखो यहाँ से P से लेके M तक की डिस्टेंस आपने देखी, यहाँ से काउंट करो 1 2 3, तो 3 यूनिट्स है। और O से लेके N तक की डिस्टेंस काउंट करो, O से लेके N तक की डिस्टेंस भी 3 यूनिट्स है। तो ये बस आपको बता रहा था कि सेम यूनिट्स हैं यहाँ पे, सेम इनका और इनका डिस्टेंस सेम है, ठीक है। और कोऑर्डिनेट्स आपको मैंने यहाँ पे बता दिए, अगर Q का कोऑर्डिनेट कभी पूछे तो minus six comma minus two हो जाएगा, P का कोऑर्डिनेट पूछे तो फोर कॉमा थ्री हो जाएगा, ठीक है। कोई अगर N का कोऑर्डिनेट पूछे तो N, N कैसे निकालोगे, थोड़ा सा सोचो कि N के लिए कैसे कोऑर्डिनेट्स लिखोगे। चलो यहाँ, यहाँ बता देता हूँ N, तो N देखो कहाँ लाई कर रहा है, ये 1, ये 2, ये 3, यहाँ पे 3 लिखा हुआ है, ये y axis है और ये x मान लेते हैं। तो x पे तो 0 आ रहा है ना, x पे ये 0 है यहाँ से और y पे 3 है, तो इसको लिखेंगे zero comma three, zero comma three, ये हो जाएगा आपका कोऑर्डिनेट फॉर n, n का कोऑर्डिनेट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये आपका होमवर्क है कि आपको m के लिए कोऑर्डिनेट बताना है, फिर p के लिए, फिर b के लिए भी, फिर s के लिए, फिर l के लिए, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करो, पहले खुद से ट्राई करो इसका कोऑर्डिनेट लिखने को, फिर मैं अभी आंसर बता रहा हूँ, तो मैच करना कि कितना सही है। और देखो कितने हैं total, 1 2 3 4, total 4 points है ना, तो आपको 4 पॉइंट्स में से देखते हैं कितने आपने सही बताए, तो उसके हिसाब से अपने आप को रैंक कर लेना कि मुझे इतने मार्क्स मिले, ठीक है। ठीक है, तो शुरू करते हैं, एम से स्टार्ट करते हैं। एम के लिए एक्स एक्सिस पे आ रहा है माइनस थ्री और वाई एक्सिस पे आ रहा है 4, तो इसका आंसर हो जाएगा minus three comma four comma four, ठीक है, minus three comma four answer है एम के लिए, एम के कोऑर्डिनेट। अब बात करते हैं बी के लिए। बी के लिए देखो पहले एक्स में जाओगे तो 4 आ रहा है, इस साइड जाओगे तो वाई में 3 आ रहा है, तो बी के लिए कोऑर्डिनेट हो जाएगा एक्स में फोर और वाई में थ्री, तो फोर कॉमा थ्री, तो बी का भी हो गया। सिमिलरली एस के लिए एक्स में जाओगे तो थ्री आ जाएगा और वाई में जाओगे तो माइनस फोर आ जाएगा, तो थ्री कॉमा एस के लिए कैसे लिखोगे, एस के लिए लिखोगे थ्री कॉमा माइनस फोर। पूरा चैप्टर इसी पे बेस्ड है कि आपको कोऑर्डिनेट्स लिखना आ रहा है या नहीं, ठीक है। तो देखो समझते जाओ अच्छे से, लास्ट है ये, इस यहाँ पे भी अच्छे से समझना। पहले एक्स पे जाओगे, एक्स पे कितना है माइनस फाइव, फिर वाई पे जाओगे, वाई पे कितना है माइनस फोर, तो इसके एल के कोऑर्डिनेट्स आ जाएँगे minus five comma minus four, L के कोऑर्डिनेट्स भी हो गए। आगे बढ़ते हैं। अब ये एक एग्जाम्पल है आपकी एनसीईआरटी का, इसको देख लेते हैं। Write the coordinates of the points marked in the figure. ये जो फिगर है 3.12, इसमें बोल रहा है कि आपको कोऑर्डिनेट्स बताने हैं जहां पे मैंने मार्क कर रखा है। तो देखो इसने पहला मार्क कहाँ करा है, ए पे। तो ए के लिए जब आप जाओगे तो देखो एक्स एक्सिस पे ही ये पूरा लाई कर रहा है, वाई एक्सिस पे तो जीरो है, तो ए का कोऑर्डिनेट हो जाएगा आपके लिए एक्स पे क्या पॉइंट है फोर और वाई पे क्या पॉइंट है जीरो, तो फोर कॉमा जीरो आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये इसका आंसर पढ़ लेते हैं। The point A is at a distance of plus four units from the Y axis at a distance 0 from the x-axis. Therefore, x coordinate of A is 4 and y coordinate is 0. Hence, the coordinates of A are 4 comma 0. ठीक है, फिर B के लिए B देखो, B सिमिलरली N के जैसा है, जो अभी हमने इसके पहले एग्जाम्पल लिया था ना एक N का, यहाँ पे तो N का कोऑर्डिनेट 0 कॉमा थ्री आया था, तो देखो B का भी कोऑर्डिनेट कितना आएगा 0 कॉमा थ्री। सिमिलरली थर्ड है C पॉइंट, C पॉइंट पूरा है एक्स एक्सिस पे, तो इसका हो जाएगा C के लिए आप लिखोगे minus five comma zero, minus five comma zero, तो C भी हो गया। ये तीनों पॉइंट आपको आई होप समझ में आ गए हों। अब बात करते हैं D के लिए। D के लिए देखो D यहाँ पे लाई कर रहा है, तो D है आपका x पे जीरो, D के लिए क्या लिखोगे x पे जीरो और y पे माइनस फोर, y पे माइनस फोर, तो x पे जीरो और y पे माइनस फोर। E के लिए देखो E यहाँ पे लाई कर रहा है, तो E है टू बाई थ्री, तो E हो जाएगा two by three comma zero. तो आई होप ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आ गए हों। आगे बढ़ते हैं।
ओरिजिन के बारे में समझ लेते हैं, एक डेफिनेशन टाइप दी हुई है। What are the coordinates of origin? It has zero distance from both the axes, so that its abscissa and ordinate are both zero. Therefore the coordinates of the origin are x are 0 y। तो ये x भी 0 होता है और y भी 0 होता है, तो 0 0 बोलते हैं इसको। X और y दोनों 0 0, तो x भी 0 y भी 0। तो ये कहीं भी अगर ऐसी सिचुएशन है तो इसको ओरिजिन बोलेंगे, ठीक है। देखो अब यहाँ पे एक चीज समझाइए कि फर्स्ट कोऑर्डिनेट में चीजें पॉजिटिव पॉजिटिव होती हैं। X में यहाँ पे जितने भी डॉट्स हैं क्या वो सब पॉजिटिव हैं, और Y में भी ये सारे डॉट्स पॉजिटिव हैं, तो इसीलिए इधर से भी पॉजिटिव आ रहा है और इधर से भी पॉजिटिव आ रहा है। तो x कॉमा वाई अगर आप यहाँ पे कुछ भी लिखोगे x कॉमा वाई, तो वो क्या होगा, वो पॉजिटिव ही तो आएगा। तो इसीलिए फर्स्ट कोऑर्डिनेट में सारी चीजें पॉजिटिव होती हैं, तो पॉजिटिव पॉजिटिव का साइन होता है। सेकंड में जाओगे तो x नेगेटिव हो गया, y पॉजिटिव हो गया, तो x नेगेटिव y पॉजिटिव। थर्ड में जाओगे तो x भी नेगेटिव और इधर से जाओगे y भी नेगेटिव, तो x और y दोनों नेगेटिव। फोर्थ में यहाँ पे x जो है वो पॉजिटिव आ रहा है और y नेगेटिव आ रहा है, तो प्लस माइनस हो जाता है। अब इसको याद करवा देता हूँ, plus plus minus plus minus minus plus minus plus plus minus plus minus minus और प्लस माइनस। सिंपल है। एक क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, बोलता है write the answer of each of the following question. पहला क्वेश्चन है what is the name of the horizontal and the vertical lines drawn to determine the position of any point on the Cartesian plane. तो इसका आंसर देख लेते हैं। The horizontal line that is drawn to determine the positions of the of any point in the Cartesian plane is called x axis. The vertical line that is drawn to determine the position of any point in the Cartesian plane is y-axis. ठीक है, यहाँ पे आप इसका डायग्राम भी देख सकते हो। ये आपका x axis हो गया और ये आपका y axis हो गया। ये डायग्राम आप यहाँ पे बना भी सकते हो। सेकंड, सेकंड पार्ट देखते हैं। What is the name of each part of the plane formed by these two lines. तो हर एक एक पार्ट को नेम करने बोल रहा है। तो the name of each part of the plane formed by the x axis and y axis is called quadrant. चारों क्वाड्रेंट के बारे में देख लेते हैं। क्वाड्रेंट 1 होता है मेरा पॉजिटिव पॉजिटिव, क्वाड्रेंट 2 होता है नेगेटिव पॉजिटिव, क्वाड्रेंट 3 होता है नेगेटिव नेगेटिव और क्वाड्रेंट 4 होता है पॉजिटिव नेगेटिव। तो ये चार क्वाड्रेंट होते हैं। इसके बाद लास्ट है write the names of the point where these two lines intersect. तो जहां पे ये दो लाइंस इंटरसेक्ट करती है, the point where the x axis and the y axis intersect is called origin. ठीक है, और ओरिजिन के बारे में अभी हमने डिस्कस भी किया था, इसको वापस से भी देख सकते हो। ओरिजिन के बारे में हमने अभी ऊपर डिस्कस किया था ना, एक सेकंड चलो देखो यहाँ पे देखो, एक्स एक्सिस यहाँ से जा रही है और वाई एक्सिस यहाँ से जा रही है और दोनों एक सेंटर पे मीट कर रहे हैं, तो इसको ओरिजिन बोलते हैं। ठीक है, देखो एक क्वेश्चन है, होमवर्क में देके जा रहा हूँ, इसको कमेंट्स में आंसर लिख के बता सकते हो कि आपको ना यहाँ पे जितने भी दिख रहे हैं पॉइंट्स, जैसे बी दिख रहा है, जैसे डी दिख रहा है, जैसे सी दिख रहा है, और क्या दिख रहा है, ई दिख रहा है, जी दिख रहा है, एच दिख रहा है, एम दिख रहा है, एल दिख रहा है, ठीक है। ये इतने पॉइंट्स जो आपको दिख रहे हैं, इसके आपको कोऑर्डिनेट्स लिख के बताने हैं, ठीक है, और वो आप कमेंट्स में बताओगे, ठीक है। अगर आपने वीडियो अच्छे से देखी है तो आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो सही लगी हो। इसी के साथ हमने ये चैप्टर कर लिया है खत्म। बाकी वीडियोस को भी मेरे चैनल पे कर सकते हो checkout. Thanks for watching this video.